आगरा में ऐतिहासिक स्मारकों में प्रवेश के लिए कोई शुल्क नहीं लगेगा। इस संबंध में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण यानी एएसआई ने बुधवार को सभी क्षेत्रीय निदेशकों को निर्देश जारी किए। इसमें आगरा के ताजमहल, फतेहपुर सीकरी, सिकंदरा सहित अन्य स्मारक शामिल हैं। एएसआई के डायरेक्टर डॉक्टर एनके पाठक ने 11 दिनों तक स्मारकों में प्रवेश निःशुल्क रहेगा। इस दौरान पर्यटक स्मारकों में बिना टिकट के प्रवेश कर सकेंगे। तो वहीं एएसआई के अधीक्षण पुरातत्वविद डॉक्टर राजकुमार पटेल ने बताया कि विभाग का आदेश मिला है, इसका पालन किया जाएगा।
19 नवंबर से 25 नवंबर तक आ, विश्व धरोहर सप्ताह यानी कि वर्ल्ड हेरिटेज डे मनाया जा रहा है। इसको लेकर के एएसआई ने पर्यटकों को तोहफा दिया है और ताजमहल सहित सभी स्मारकों को यहाँ पर फ्री देखने का मौका दिया गया है। इस वक्त हम मौजूद हैं आगरा के किला पर। आगरा किला का ये नज़ारा है और यहाँ पर तमाम पर्यटकों की, सैलानियों की संख्या है। कुछ पर्यटक यहाँ पर हमारे साथ मौजूद भी हैं जो ताजमहल और आगरा फोर्ट को निहारने के लिए आए हैं आए हैं। इनसे बात कर लेते हैं। सर, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम संतोष कुमार है।
कहाँ से आए आप?
बेंगलोर।
और आप आज विश्व धरोहर सप्ताह है और एएसआई ने यहाँ पर तोहफा दिया है आप लोगों को फ्री में देखने का, तो कैसा महसूस कर रहे हैं आप?
बहुत अच्छा महसूस हो रहा है क्योंकि हमें बेंगलोर से आया है और ताजमहल और ये दोनों देखने का बहुत एक्साइटेड है हमें। कैसा रहता फर्स्ट टाइम आ रहा है, बहुत एक्साइटमेंट हुआ है।
तो कहीं ना कहीं पर्यटकों के अंदर भी एक उत्साह है। यहाँ पर विश्व धरोहर सप्ताह के दिन आगरा फोर्ट और ताजमहल देखने के लिए सैलानी आए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कितनी लंबी यहाँ कतारें लग चुकी हैं और पर्यटकों की संख्या भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा है। इस संख्या को ज़्यादा देखने के देखने के चलते प्रशासन ने और एएसआई ने यहाँ पर पुख्ता इंतजाम किए हुए हैं। पुलिस बल यहाँ पर तैनात है। किसी भी तरह की पर्यटकों को परेशानी का सामना न करना पड़े, इसके लिए जिला प्रशासन ने पुलिस बल भी यहाँ पर तैनात किया गया तैनात किया है और एएसआई के भी पुख्ता यहाँ पर इंतजाम मॉन्यूमेंट के अंदर रखे गए हैं। कैमरामैन राशिद हुसैन के साथ जावेद खान, ANB news, आगरा।